हेलो बच्चों, मैं प्रमोद कुमार पांडे आज आपके सामने एक कंपनी और लेके आया हूँ, जिसका नाम है एवरेस्ट इंस्ट्रूमेंट्स प्राइवेट लिमिटेड। ये कंपनी गुजरात के लिए है, लेकिन जो आपको जॉब मिलेगा वो बिहार राज्य में मिलेगा। तो ये जॉब बिहार के लिए है। कंपनी तो वैसे गुजरात की है, लेकिन जॉब आपको बिहार में मिलेगा। तो इनको बिहार राज्य के लिए लड़के चाहिए और इसमें बीटेक, आईटीआई, डिप्लोमा तीनों प्रोफेशन के बच्चे पार्टिसिपेट कर सकते हैं। तो यहाँ बीटेक वाले भी जा सकते हैं, डिप्लोमा और आईटीआई तीनों ही पार्टिसिपेट कर सकते हैं। चलिए इस कंपनी को मैं विस्तार से मैं आपको बताने जा रहा हूँ। तो आ, कंपनी का नाम जैसा आप देख पा रहे हो एवरेस्ट इंस्ट्रूमेंट प्राइवेट लिमिटेड है। तो ये कंपनी डेयरी से रिलेटेड है। ये मिल्क एनालाइजर और दूध नापने की मशीनें और जितने भी डेयरी डेयरी होती हैं, जैसे अमूल हो गया, नमस्ते इंडिया हो गया, वहाँ पे इनके इंस्ट्रूमेंट लगे होते हैं। तो इनको सर्विस इंजीनियर की रिक्वायरमेंट है। क्वालिफिकेशन में जैसा मैंने आपको बताया, यहाँ बीटेक वाले, डिप्लोमा वाले और आईटीआई वाले तीनों ही जा सकते हैं। तो जो बीटेक के लिए जो ट्रेड है, जो ब्रांच है, वो मैकेनिकल है, इलेक्ट्रिकल है और इलेक्ट्रॉनिक्स है। यहाँ पे मैकेनिकल आपका मेंशन नहीं है, लेकिन यहाँ मैकेनिकल के बच्चे जा सकते हैं। मैकेनिकल को भी ये अलाउ कर रहे हैं। डिप्लोमा के लिए भी तीन ट्रेड, मैकेनिकल, इलेक्ट्रिकल और इलेक्ट्रॉनिक्स। तो डिप्लोमा में भी तीनों ब्रांचेज जा सकते हैं। आईटीआई के लिए fitter, turner, machinist, electrician, electronics, consumer electronics, electronics COE, ये बच्चे भी पार्टिसिपेट कर सकते हैं। यहाँ पे जो नंबर ऑफ पोस्ट हैं वो थर्टी हैं और थर्टी पोस्ट सारी बिहार राज्य के लिए हैं। तो जो बिहार में कंफर्टेबल फील करता है या जो बिहार के हैं उनके लिए जॉब अच्छा है। और यहाँ पे सिर्फ मेल कैंडिडेट ही रिक्वायर रिक्वायर्ड है, फीमेल कैंडिडेट यहाँ पे नहीं जा सकती हैं। उम्र अठारह से अड़तीस साल है और सैलरी आठ हज़ार से लेके चौदह हज़ार तक मिलेगा। आपको इससे ज़्यादा भी मिल सकता है अगर आप एक्सपीरियंसड हैं, आपका एक्सपीरियंस ज़्यादा है तो आपको सैलरी भी आकर्षक मिल सकती है। और यहाँ पे आपका टेक्निकल नॉलेज होना चाहिए आपको, क्योंकि यहाँ पे आपको जो पोस्ट मिल रही है वो सर्विस इंजीनियर की है, इसलिए आपको टेक्निकल नॉलेज होना चाहिए जिस फील्ड में आप जा रहे हो। या वैसे आपको ये एक हफ्ते का ट्रेनिंग देंगे। और मैं आपको बता दूँ, यहाँ पे रहने का भी बंदोबस्त कराएंगे, खाने का भी इंतज़ाम कराते हैं और ट्रेवलिंग अलाउंसेज आपको अलग से मिलेगा। कहीं अगर आप यात्रा कर रहे हो, कहीं आपको ये भेज रहे हैं, उसका अलाउंसेज आपको अलग से देते हैं। अगर आपको कंपनी के बारे में ज़्यादा जानकारी चाहिए तो यहाँ पे नंबर लिखा हुआ है, Seven five seven four eight five nine one nine two, इस पर आप कॉल कर सकते हैं। और यहाँ पे एच आर का ईमेल आईडी भी है, H R at the rate of Everest instrument dot in, इस पर अपना रिज्यूमे सेंड कर सकते हैं। और अगर आपका सिलेक्शन हो जाता है तो आपको कंपनी तक कुछ डॉक्यूमेंट्स ले जानी होती हैं, जैसे टेंथ का मार्कशीट ले जाना पड़ेगा, ओरिजिनल फोटो कॉपी दोनों, आईटीआई है, डिप्लोमा है, या आपने बीटेक बीई या जो भी किया है उसकी मार्कशीट और उसकी फ़ोटो कॉपी ले जानी होगी। बैंक का पासबुक ले जाना होगा, क्योंकि आपका जो सैलरी है आपके बैंक अकाउंट में आएगा। पैन कार्ड हो, आधार कार्ड हो, इनके जेरोक्स कॉपी आपके पास तीन सेट होनी चाहिए। पासपोर्ट साइज़ फ़ोटो होनी चाहिए फाइव नंबर्स, एक्सपीरियंस लेटर होना चाहिए अगर अगर आपके पास है, नहीं है, अगर आप फ्रेशर हैं तो भी आप जा सकते हैं। तो नंबर मैंने आपको बता ही दिया है कि नीलेश जी का नंबर दिया गया है seven five seven four eight five nine one nine two, और नीचे आपको इनका ईमेल आईडी भी दिख रहा है, आप इन पे कॉल कर सकते हैं। और इनको अभी अर्जेंट रिक्वायरमेंट है बिहार लोकेशन के लिए। तो जो बच्चा बिहार में जॉब करना चाहता है और वो अगर बीटेक है, डिप्लोमा है, आईटीआई है, तीनों ही बच्चे यहाँ पार्टिसिपेट कर सकते हैं। मैंने जैसा आपको बताया है, बीटेक में मैकेनिकल, इलेक्ट्रिकल, इलेक्ट्रॉनिक्स, डिप्लोमा में मैकेनिकल, इलेक्ट्रिकल, इलेक्ट्रॉनिक्स और आईटीआई में fitter, turner, machinist, electrician, electronics, ये सब बच्चे यहाँ पे भाग ले सकते हैं। तो सबसे बढ़िया है। अगर आप मुझसे फेसबुक पे जुड़ना चाहते हैं तो मेरे तीन पेजेज हैं, placement cell Kanpur, placement cell KNP और placement oblique apprenticeship cell Kanpur. इन तीनों पेजेस पे जुड़ के आप समय समय पर सारी जानकारियाँ ले, लेते रहिए और इस चैनल को सब्सक्राइब करिए और ये जो वीडियो इसको शेयर करिए कि बिहार तक के बच्चों के पास ये पहुंच सके, जो बिहार लोकेशन के हैं और जिनको जॉब की रिक्वायरमेंट है।